विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बुधवार को New Delhi में विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस विषय पर आयोजित चर्चा में भाग लेते हुए छब्बीस ग्यारह के आतंकवादी हमले और उरी Pulwama में हुए आतंकवादी हमलों के बाद भारत की प्रतिक्रिया की तुलना की। विदेश मंत्री ने कहा, उरी और Pulwama आतंकवादी हमलों पर भारत द्वारा दिए गए जवाब ने इसके जिम्मेदार लोगों को स्पष्ट संदेश दे दिया कि वे अब सुरक्षित नहीं हैं, भले ही वे सीमा पार कर गए हों। P H D chamber of commerce and industry ने आयोजित इस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा, Mumbai में छब्बीस ग्यारह पर हमारी प्रतिक्रिया को देखें और उरी और Balakot पर हमारी प्रतिक्रिया को देखें तो चीजें साफ हो जाएंगी। मुझे लगता है इससे अधिक स्पष्ट तरीके से कोई और नहीं बता सकता कि ये आप भी जानते हैं। आज भी सशस्त्र बल वही है, नौकरशाही भी वही है, खुफिया जानकारी वही है। जयशंकर ने आगे कहा कि उरी और Pulwama हमलों के बाद भारत की प्रतिक्रिया ने एक स्पष्ट सीधा संदेश भेजा और जिन लोगों को ये संदेश दिया गया था उम्मीद है कि उन्हें मिल गया होगा। विदेश मंत्री ने कहा, छब्बीस ग्यारह जैसी बड़ी घटना हमारी ओर से कड़ी प्रतिक्रिया के बिना हुई और इससे कई मायनों में सामने वाले को ये संदेश गया कि इस देश पर हमला किया जा सकता है। Balakot का जिक्र करते हुए विदेश मंत्री ने कहा कि अगर कुछ भी हरकत करते हैं तो इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी और ये मत सोचिए कि आपने कुछ किया है और उस तरफ भाग गए कि आप वहां सुरक्षित हैं। आप वहां सुरक्षित नहीं होंगे। आप नियंत्रण रेखा या अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के पार भी सुरक्षित नहीं बचेंगे। इसलिए वहां एक स्पष्ट सीधा संदेश था और मुझे लगता है कि जिन लोगों को वह संदेश भेजने का इरादा था उम्मीद है उन्हें मिल गया होगा। आपको बता दें कि पाकिस्तान स्थित लश्कर ए तैयबा के भारी हथियारों से लैस आतंकवादियों के एक समूह ने छब्बीस नवंबर दो हज़ार आठ को Mumbai की सड़कों पर कत्लेआम मचाया और शहर के कई प्रमुख सार्वजनिक प्रतिष्ठानों पर निहत्थे नागरिकों पर गोलियां बरसाईं। हमलों में विदेशियों सहित एक सौ छियासठ से अधिक लोग मारे गए और तीन सौ से अधिक घायल हो गए। भारत ने दो हज़ार सोलह में उरी कश्मीर में एक सैन्य अड्डे पर हमले के जवाब में पाकिस्तान के कब्जे वाले जम्मू कश्मीर पी ओ के में आतंकी शिविरों के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की थी। दो हज़ार उन्नीस में Pulwama में हुए आतंकी हमले में चालीस से अधिक भारतीय सी आर पी एफ शहीद हो गए थे। इसके जवाब में भारतीय वायुसेना ने Balakot में पाकिस्तानी आतंकी कैंपों पर एयर स्ट्राइक की थी।